मेरे हिसाब से दुनिया में तीन कैटेगरी के लोग होते हैं। नंबर एक, ऐसे लोग जो हर छोटी मोटी बात को दिल पे लगाए बैठते। नंबर दो, ऐसे लोग जिनके लिए बात छोटी हो या बड़ी हो उनको कुछ फर्क नहीं पड़ता है। नंबर तीन, ऐसे लोग जो इन दो कैटेगरी के एग्जैक्ट बीच में आते हैं, परफेक्टली बैलेंस्ड। लेकिन भाई ये तो काफी रेयर है, है ना? Hi friends, this is Rounak sir और मैं आप सबका स्वागत करता हूं आपके प्यारे चैनल aalsi engineer पे। दोस्तों आज का जो वीडियो है वो आप पूरा जरूर देखना, because जो टॉपिक है वो काफी इंटरेस्टिंग है, expectations. अब आपकी भी ये expectations होंगी कि सर इस वीडियो में एक बढ़िया सी स्टोरी सुनाएंगे और ज्ञान देने की कोशिश करेंगे, तो मेरे भाई मैं कोई स्टोरी नहीं सुनाऊंगा क्योंकि expectations hurt. अब आपके पास expectations को लेके इतनी सारी स्टोरीज होंगी, मैं बस एड ऑन कुछ चीज़ें आपको बताऊंगा जो शायद आपको आपके लाइफ में काफ़ी मददगार साबित हो सकती है। चलिए शुरुआत करते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप चैनल पे नए हो या फिर अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। देखिए, मैंने मेरे लाइफ में कभी किसी का बुरा नहीं सोचा, कभी किसी का बुरा नहीं चाहा, तो मेरे साथ भी कभी बुरा नहीं हो सकता है, मेरा हमेशा अच्छा ही होगा। इसी ummeed के साथ, इसी एक्सपेक्टेशन के साथ कई सालों तक मैं भी जीते आ रहा था। लेकिन अब मुझे लगता है कि ये जो लाइन है ना, ये काफ़ी आउटडेटेड हो चुकी है। जिंदगी की सबसे जोरदार थप्पड़ जो है वो हमेशा ummeed मारती है। अब आप पूछोगे ऐसे क्यों, तो मुझे बताइए प्रैक्टिकली मेरे लाइफ में अच्छा होगा ये बस एक्सपेक्ट ही करते रहोगे या फिर खुद भी उसके लिए कुछ करने की कोशिश करोगे? अब आप जब किसी और के लिए, सामने वाले के लिए कुछ अच्छी चीज़ें करते हो तो एक्सपेक्ट करते हो कि उसने भी आपके लिए कुछ अच्छा करना चाहिए। अब जब सामने वाला आपके लिए कुछ अच्छी चीज़ें करता है तो वो भी एक्सपेक्ट करता है कि आप उसके लिए कुछ अच्छी चीज़ें करो। तो भाई ये जो एक्सपेक्टेशन एक्सपेक्टेशन का सिलसिला है ये ऐसे ही चलता रहता है और आपकी लाइफ जो है इस चक्कर में लूप में चली जाती है और आप अटक जाते हो। देखिए ना, पीढ़ियों से हमारे यहाँ पे भगवान से भी expectations रखी जाती है, तो इंसान क्या चीज़ है। अब आप पूछोगे सर इतनी सारी चीज़ें आप बता रहे हो, इन चीज़ों का ये जो भाषण आप दे रहे हो ये प्रैक्टिकल इंप्लीमेंट करना बहुत डिफिकल्ट है। तो भाई मैं भी यही कहने की कोशिश कर रहा हूँ, जब इंप्लीमेंटेशन की बारी आएगी तो आपको मेरा ये भाषण जो है यही ज़रूरतमंद साबित हो सकता है। तो चलिए अब आपको अगर कुछ सोल्यूशन चाहिए तो मैं बताता हूँ। नंबर एक, देखिए जब दिल और दिमाग का खेल होता है ना, तो आजकल लोगों ने दिल भी दिमाग से लगाया हुआ है। ये बात आप सबसे पहले तो समझ लो। तो पहले आपको आपकी बाउंड्री सेट करनी होगी, किसको कितना करीब लाना है, किसको कितना दूर रखना है, ये आपको सच में पहले पता होना चाहिए।
अगर आप किसी के लिए कुछ अच्छी चीज़ें कर रहे हो तो कुछ एक्सपेक्ट मत करो कि उसने भी आपके साथ इन रिटर्न कुछ अच्छी चीज़ करनी चाहिए। बस आपको अच्छा लग रहा है इसीलिए आप उसके साथ अच्छी चीज़ें करने की कोशिश करो। और अगर आपका मन नहीं हो रहा है किसी के लिए कुछ करने का तो वो भी आप ही का मन होना चाहिए, तब जाके आप आप खुद को फॉलो कर सकते हो। अभी इस केस में ये बिल्कुल मत सोचो कि यार बाजू वाला मुझे क्या बोलेगा अगर मैंने अगर इसके लिए कुछ नहीं किया है। अगर आपका मन आपको मना कर रहा है तो आपने वो चीज़ नहीं की तो भी चलेगा। The most important part of your life is to be authentic to yourself and then to the world. ये बहुत ज़रूरी है। जब आपको कुछ चीज़ लग रही है तभी आप उस चीज़ के बारे में सोचो, अदरवाइज प्लीज़ बिल्कुल भी मत सोचो। देखिए ना, जो तराशने वाला होता है ना वो हमेशा खूबियाँ तराशता है, लेकिन जो तलाशने वाला होता है वो हमेशा कमियां ही देखेगा। तो आप कितना भी अच्छा करो, कितना भी बुरा करो, लोगों का जो नज़रिया है वो एक लेवल के बाद आप बिल्कुल चेंज नहीं कर सकते हो। तो आप इसके बारे में कुछ सोचो ही मत, बस अपना अपना काम जो है वो करते रहो। अब आप बोलोगे कि सर आपने बोला एक्सपेक्ट ही मत करो, तो मैं ऐसे नहीं कह रहा हूँ। ये इमीडिएट होना बहुत डिफिकल्ट है, तो आप थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट कर सकते हो। आप एक्सपेक्टेशन ना करने की जगह पे कम एक्सपेक्ट करना शुरू करो। कुछ दिन कोशिश करो कि आप कम से कम एक्सपेक्ट करो लोगों से, तो शायद आपको लाइफ के बहुत सारे ऐसे डायमेंशन है वो समझ में आना शुरू हो जाएंगे। देखिए, इस लाइफ में लोग खुश रहने के लिए परेशान हो रहे, तो आपको भी ये चीज़ समझनी चाहिए कि बाकी लोग क्या कहते हैं या फिर हम लोगों ने किसी और के साथ क्या एक्सपेक्ट करना है, उसने आ, क्या expectations रखी है। ये सारी सोच विचार जो है वो प्लीज़ बाजू में रखिएगा और लाइफ के बहुत सारे ऐसे डायमेंशंस है वो आपको समझ में आ रहे कि नहीं, इसके बारे में प्लीज़ सोच विचार करिएगा। आपको अगर मेरे विचार सच में पसंद आ रहे हैं या फिर ऐसा लगता है कि कुछ अच्छा बोल रहा है ये इंसान, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और इसी तरीके से और नए नए टॉपिक्स लेके मैं आपके सामने ज़रूर आऊँगा। तब तक के लिए thank you, thank you so much.